जब वो आने के कमरे में दाखिल हुई तो उस कमरे को अंधेरे में डूबा देखकर उसे अजीब सा महसूस हुआ। उसने उस रूम की लाइट जलाई। जैसे ही उसकी नज़र ईशाल से टकराई, उसकी ऐसी हालत देखकर उसका दिल अज़ियत से फटने लगा, क्योंकि उसका चेहरा सर्द पड़ा था, जबकि आंखों से आंसू खुश्क होकर वहाँ सिर्फ उदासी, तकलीफ़ और बेबसी का ठहराव था। वो वॉशरूम में गई और टॉवल को गीला करके वापस आई और उसकी मदद से उसके चेहरे को साफ करने लगी। फिर उसे साइड पर रखकर वो उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी। तुम्हारे पापा बहुत मजबूत इंसान हैं ईशाल। वो अपनी ज़िंदगी की राह में हायल सारी कठिनों को हरा कर वापस लौट आएंगे, क्योंकि उन्हें पता है उनकी एक प्यारी सी बेटी है जिसका चेहरा उन्होंने लाजमी हर सूरत देखना है। वो नम आंखों से उसके बालों को अपनी उंगलियों से ब्रश करते हुए आहिस्ता आहिस्ता बोलने लगी, तुम जानती हो मुझे जब भी तलब हुई है मैंने अपने पापा को हमेशा अपने हम कदम पाया है। ईशाल ने सामने दीवार की जानिब देखते हुए बोलना शुरू किया, जब मेरी मामा इस दुनिया से चली गई तो मेरे पापा ही मेरे लिए सब कुछ बन गए। उन्होंने मेरी ज़िंदगी की हर ज़रूरत को पूरा किया है। बेशक फिर वो स्कूल मीटिंग्स हों या मैंने किसी प्ले में हिस्सा लिया हो, वो हमेशा अपनी मसरूफ़ लाइफ से स्पेशल वक्त निकाल कर मेरा हौसला बढ़ाने वहाँ आए हैं। अगर मैं गलती से बीमार पड़ जाती थी, उन्होंने सारी रात मेरे सरहाने जाग कर गुजारी है। तकलीफ़ मुझे होती थी, लेकिन मैंने उन्हें भी अपने साथ तड़पता हुआ देखा है। लोग कहते हैं माँ की मोहब्बत जैसी कोई मोहब्बत नहीं, लेकिन मैं कहती हूँ मेरे पापा जैसी मोहब्बत कोई नहीं कर सकता। वो अपना चेहरा हाथों में छुपाकर सिसकते हुए बोली तो हीर रोते हुए उसे अपने सीने में भींच गई। हीर, उन्होंने बहुत साथ दिया है हर पल हर कदम पर। अब मेरी बारी है तो मैं यहाँ ऐसे हाथ पर हाथ रखकर कैसे बैठ जाऊँ? उन्हें उनकी ज़िंदगी की जंग लड़ने के लिए अकेले कैसे छोड़ दूँ? उन्हें मेरी ज़रूरत है हीर, लेकिन ये लोग नहीं समझ रहे। वो हिचकियों के दरमियान बोली, इन्हें लगता है ऐसे ही लोग मुझे महफूज रख रहे हैं, लेकिन ये गलती पर हैं, क्योंकि ऐसे ये धीरे धीरे मुझे ख़त्म कर रहे हैं। उसके अल्फाज पर हीर ने उसके गिर्द अपनी गिरफ्त सख्ती कर दी थी, जबकि उसके आंसू रवानी से बहने लगे। हीर, मुझे बताओ ना मैं क्या करूं? वो रोते हुए पूछने लगी, जिस पर हीर ने कुछ पल सोचा और एक आइडिया उसके जहन में आया। अगर तुम्हें अपने पापा के पास जाना है तो तुम्हें इस कैंप से निकलना होगा। हीर की बात पर ईशाल ने उससे अलग होकर उसे ऐसे देखा जैसे उसका दिमाग ख़राब हो गया हो। तुम मुझे मशवरा दे रही हो कि हम दोनों यहाँ से भाग जाएं? तुम्हें इसके नताइज का कोई आइडिया है? ईशाल ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। क्या तुम अपने पापा को देखना चाहती हो? अगर चाहती हो तो ज़िंदगी में रिस्क उठाने सीखो, क्योंकि यही एक रास्ता है जिसमें मैं तुम्हारी अभी मदद कर सकती हूँ। हीर ने कहकर अपनी दोस्त की जानिब देखा जो गहरी सोच में डूबी उसी की तरफ देख रही थी। मैं तैयार हूँ, हम दोनों साथ में ही यहाँ से भागेंगे। ईशाल ने हामी भरते हुए कहा तो हीर ने हाँ में सर हिला दिया। गुड, लेकिन हमें यहाँ से निकलने के लिए बहुत अच्छा प्लान बनाना होगा।
हीर ने सोचते हुए कहा, मेरे कुछ कनेक्शन यहाँ हैं, लगता है उन्हें इस्तेमाल करने का वक्त आ गया है। हम उनकी मदद से आराम से यहाँ से निकल जाएंगे। अभी ईशाल कहकर फारिग ही हुई थी कि अचानक दरवाज़ा खोलकर तालिया अंदर आ गई। क्या तुम्हें सच में लगता है तुम्हारा ये दो टके का फजूल प्लान वर्क करेगा? वो दरवाजे के साथ पुश लगाकर अपने बाजुओं को सीने पर बांधते हुए तंज़िया लहजे में बोली, जिस पर वो दोनों चौंक कर उसे देखने लगी। तुम्हें यकीन है ये तब तक ऐसे ही सोई रहेगी जब तक हम यहाँ से निकल नहीं जाते? हीर ने तालिया को बेड पर सोई देखते हुए ईशाल से पूछा। इस टेक्निक से इंसान दस से चौदह घंटे आराम से सोया रहता है और मेरा ख्याल है इतना वक्त काफ़ी है हमारे यहाँ से निकलने के लिए। ईशाल ने तालिया के ऊपर लिहाफ देते हुए कहा। तुमने ये तरीका कहाँ से सीखा है? हीर ने तजस्सुस से पूछा, क्योंकि तालिया के तंज करने के ठीक दो मिनट बाद वो ऐसे बेहोश हो गई थी। तुम्हारे सवाल का मुख्तसर जवाब ये है कि लास्ट ईयर मैं और हाजिक चाइना गए थे। वहाँ हमारी मुलाकात एक बूढ़े आदमी से हुई जो मार्शल आर्ट में काफ़ी हुनर रखता था। हमने उसके घर दो माह रहकर उससे ये टेक्निक सीखी है जो अभी तुमने कुछ देर पहले देखा। इसमें बस मैंने दो उंगलियों का दबाव उसकी गर्दन पर डालकर उसे बेहोश किया है। लेकिन इसमें भी हमें काफ़ी मोहतात रहना चाहिए क्योंकि हमारी ज़रा सी गलती सामने वाले बंदे की जान ले सकती है। ईशाल ने संजीदगी से वजाहत दी तो हीर उसे सराहती नज़रों से देखने लगी कि इस बंदे में कितना टैलेंट है। तभी उन दोनों का ध्यान ईशाल के बजते मोबाइल ने खींचा। हेलो लुइस। ईशाल के कहने पर हीर समझी कि वो कुक से बात कर रही है। शुक्रिया लुइस, मैं तुम्हारी ये हेल्प हमेशा याद रखूँगी। सामने से ना जाने क्या कहा गया कि वो सुकून भरा सांस खींचते हुए बोली और फ़ोन बंद कर गई। सब प्लान के मुताबिक हो रहा है। लुइस ने ड्रिंक्स तैयार कर दी हैं। ठीक एक घंटे बाद सिक्योरिटी स्टाफ बेहोश हो जाएगा। उसने फ़ोन को साइड पर रखकर हीर को इन्फॉर्म किया। तुम्हारा नहीं ख्याल हम इस सब में लुइस की जान खतरे में डाल रहे हैं? जब सब लोग होश में आएंगे तो सबका निशाना सीधा उन पर जाएगा कि उन्होंने हमारा इस सब में साथ दिया है। वो परेशानी से उससे पूछने लगी। इन सब सोचों से अपने दिमाग को मत थकाओ हीर, सब मेरे अंडर कंट्रोल है। उनकी नज़रों में लुइस एक शरीफ और मासूम आदमी है जो ऐसा कुछ नहीं करेगा। वैसे भी वो ड्रिंक्स देने नहीं जाएगा, एक गार्ड आकर ले जाएगा। उन्हें लगेगा ये एक नॉर्मल ड्रिंक है जो सुपरमार्केट से आई है, इसलिए रिलैक्स हो जाओ बेबी, हम महफूज हैं। मुझे नहीं पता था कैमरा सिस्टम हैक करना इतना मुश्किल काम है। हीर गुस्से से दांत पीसते हुए बोली। हीर फोकस करो, तुम ये कर सकती हो। बस ठंडे दिमाग से काम लेकर वापस से कोशिश करो मेरे लिए प्लीज़, ओके? ईशाल के कहने पर हीर ने हाँ में सर हिलाया और लंबा सांस खींचकर खुद को रिलैक्स करके वो वापस से सामने पड़े लैपटॉप पर अपनी उंगलियां चलाने लगी। उन दोनों के पास वक्त ज़्यादा नहीं था, इसलिए हीर ने अपना मुकम्मल फोकस लैपटॉप की जानिब किया और तीन बार मुसलसल नाकामी के बाद वो चौथी बार कैमरा सिस्टम तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गई और उसने जल्दी से कैमरे बंद कर दिए। जैसे ही उसका काम मुकम्मल हुआ, उसने अपना सर हाथों में थाम कर सुकून भरा सांस लिया। It's done. हीर ने सर उठाकर ईशाल की जानिब देखते हुए कहा जो विंडो से बाहर देख रही थी।
Oh my God, you did it, you really did it. Ishal ने खुशी से उछलते हुए आहिस्ता आवाज़ में कहा और फिर जल्दी से उसके गले लगकर उसके गाल पर अपने लब रख दिए। तुम्हें मेरी सलाहियतों पे कोई शक था? वो उसे तंग करते हुए शरारत से बोली। बिल्कुल नहीं है, मैं बस हैरान हूँ, तुमने इतनी जल्दी कर दिखाया, वो भी इतने कम वक्त में। यार तुम बहुत प्यारी हो, थैंक यू सो मच। मशकूर लहजे में बोली। हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं ईशाल, शुक्रिया वाली कोई बात नहीं, एक दूसरे का साथ देना ये हमारा फ़र्ज़ है। मैंने अपना पार्ट मुकम्मल कर दिया है, अब तुम जल्दी से अपना पार्ट मुकम्मल करो। वो बेड से उतरकर उसे भी उठाते हुए बोली। एक्चुअली मैं चाहती हूँ तुम एक और काम करो। मैंने सुना है कि अब सिक्योरिटी टीम का हेड हसाम है। जैसा कि सब बड़े न्यूयॉर्क चले गए हैं तो हज़ाक इंचार्ज है। उसने सिक्योरिटी टीम को हसाम के सपोर्ट कर दिया है। किसकी कब शिफ्ट होगी ऐसा फैसला वो ही करेगा। मैं बाकी सब गार्ड्स को तो संभाल लूँगी लेकिन हसाम को कभी नहीं। वो उड़ती चिड़िया के पर गिन सकता है। उसका ज़हन बहुत ज़्यादा शार्प है। दो सेकंड में उसे पता चल जाएगा कुछ गड़बड़ है। वैसे भी अभी उसके और मेरे दरमियान हालात भी अच्छे नहीं। मुझे लगता है ये तुम्हें करना चाहिए क्योंकि वो तुम पर कभी शक नहीं करेगा। अगर उसे पता चल गया तो काफ़ी ख़तरनाक साबित हो सकता है ये सब। उससे कहने पर हीर का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। क्या मतलब है इस सब का? खुद को कंपोज करते हुए पूछने लगी। हज़ाम सबसे आखिर में बेहोश होगा जिसकी फेवरेट सॉफ्ट ड्रिंक मैंने खुद तैयार की है और इसमें मैंने ड्रग्स की थोड़ी सी मिकदार मिलाई है जिसे पीने के बाद वो काफ़ी देर तक बेहोश रहेगा और तुम उसे ये ड्रिंक पिलाओगी। उसके तफसील से समझाने पर हीर ने हाँ में सर हिलाया, जबकि उसका दिमाग उससे वार्न करने लगा कि ये वाली बेवकूफ़ी हरगिज़ मत करना, मगर वो अनसुना कर गई। क्या तुम फारिग हो? वो उसके ऑफिस में दरवाज़ा खोलकर उसे चेयर पर बैठा देखकर पूछने लगी।
तुम्हारे लिए तो हमेशा फारिग हूँ बोला।
वो उसे मोहब्बत बाश नज़रों से देखता हुआ बोला और साथ ही उसे पास आने का इशारा किया, जिसकी वजह से वो धड़कते दिल के साथ छोटे छोटे कदम उसकी जानिब बढ़ाने लगी। तुम सारा दिन इतने मसरूफ़ रहे हो और मैं यहाँ से गुजर रही थी तो सोचा तुम्हारे लिए कुछ पीने को ठंडा ले जाऊँ। हीर ने उसकी जानिब सोडे का ग्लास बढ़ाते हुए कहा, जिस पर हसाम ने कुछ पल उसके चेहरे को देखा और फिर ग्लास थाम लिया।
इतनी नर्वस क्यों हो?
उसने उसको उंगलियां मसलते देखा तो आईब्रो उचका कर पूछने लगा, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं। उससे हिम्मत से कहना चाहा, मगर जैसे ही उसकी नज़र सॉफ्ट ड्रिंक से टकराई, ना चाहते हुए भी उसकी आवाज़ लड़खड़ाई।
दिल कह रहा है तुम्हारा ये लाया हुआ सॉफ्ट ड्रिंक आंखें बंद करके पी लूं, लेकिन दिमाग कह रहा है कुछ तो साजिश है।
वो एक हाथ से ड्रिंक पकड़े जबकि दूसरे हाथ से उसे कमर से पकड़कर खुद से करीब करते हुए बोला, जिस पर हीर के चेहरे पर साया सा गुजरा। साजिश? तुम ऐसा क्यों कह रहे हो?
मेरी नज़र आसमान पर उड़ते बाज से ज़्यादा तेज़ है। कब, कौन, कहाँ और कैसे मेरे इर्द गिर्द जाल बिछा रहा है समझ सक जाता हूँ।
वो उसके बालों को गर्दन से हटाकर वहाँ अपने लब रखता हुआ बोला, जबकि हीर की खौफ से दिल की धड़कनें तेज़ हुईं।
मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे इस सोडे में कुछ गड़बड़ है, लेकिन मैं तुम पर यकीन करना चाहता हूँ। दुआ करता हूँ मैं गलत हूँ, वरना तुम्हें इसकी सज़ा भुगतनी होगी।
वो उससे दूर होकर सोडे की तरफ देखता हुआ बोला तो हीर के दिल ने एक बीट मिस की। इससे पहले वो आगे बढ़कर ग्लास पकड़ती, हसाम उससे दूर होकर वो ग्लास अपने मुंह से लगा गया और उसे एक ही सांस में ख़त्म करके हीर की जानिब बढ़ा। हसाम,
इतने प्यार से लाई हो कैसे ना पीता, लेकिन जो मैंने पहले कहा वो याद रखना।
वो मुस्कुराते हुए फ़ोन करता बोला, जिस पर वो लब खींच कर हाँ में सर हिला गई।
तुम्हारा चेहरा क्यों उतर गया है? क्या सच में कहीं कुछ गलत है?
वो थोड़ी सी पकड़कर उसका चेहरा ऊपर करते हुए पूछने लगा। हीर मजबूत रहो, तुम्हें ये करना ही होगा। अपनी दोस्त के लिए, उसके लिए खुद को स्ट्रॉन्ग दिखाओ। वैसे भी हसाम को तुम पर पहले ही शक हो रहा है। वो दिल ही दिल में खुद से बड़बड़ाई। नहीं, मैं सिर्फ विशाल की वजह से परेशान हूँ। वो बिल्कुल भी चुप नहीं हो रही, सिर्फ अपने पापा के बारे में बात कर रही। उससे पलकें झुकाकर उससे थोड़ा बहुत झूठ कहा।
हमसे जो हो सकता है वो सब कुछ हम लोग कर रहे हैं। पापा की तरफ से ऑर्डर्स आते ही हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। बस न्यूयॉर्क के हालात अंडर कंट्रोल हो जाएं। प्लीज़ तुम ज़रा विशाल के साथ रहो, वो कुछ बेवकूफ़ों वाले काम ना कर गुजरे जिसका उसे बाद में पछतावा हो। ठीक है?
वो उसके रुखसार को नरमी से सहलाते हुए बोला तो हीर को लगा किसी ने बर्फ़ से फुल हुई बाल्टी उसके सर के ऊपर फेंक दी, क्योंकि वो जिस यकीन से उसे देख रहा था। हीर को इस प्लान में शामिल होने पर पछतावा हुआ, लेकिन अब वो क्या कर सकती थी? जो होना था वो हो गया था, और वैसे भी वो बीच रास्ते में छोड़कर पीछे हटने वालों में से नहीं थी। इसलिए वो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाकर हाँ में सर हिलाकर उसके गले लग गई और उसकी धड़कनों को सुनने लगी। जबकि हसाम को पहले समझ नहीं आया आखिर हुआ क्या है, मगर जैसे ही वो अपनी हैरत से उभरा, उससे फौरी उसके गिर्द अपनी बाहों का हसार बांधकर उसके सर पर लब रख दिए। I am sorry Hassam, please मुझे माफ़ कर देना। वो तकलीफ़ से आंखें बंद करते हुए ज़ेर लब खुद से बड़बड़ाई। फिर वो उसके सीने पर अपने कपकपाते लब रख कर उससे दूर हो गई, जबकि उसके लम्स पर हसाम के दिल ने एक बीट मिस की। अपना ख्याल रखना, मैं इशाल के पास जाती हूँ। वो उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखते हुए बोली।
तुम्हें देखकर मेरी सारी थकन उतर गई है। अब मैं तुम्हारे जाने के बाद और शिद्दत से काम करूँगा।
वो उससे आंख मारता हुआ बोला, जिस पर वो मुस्कुराते हुए नाम में सर हिलाकर हैवी दिल के साथ ऑफिस से चली गई। मैं जानती हूँ ये तुम्हारे लिए मुश्किल था, लेकिन फिक्र मत करो, हसाम ये सब भूलकर जल्दी तुम्हारे साथ नॉर्मल हो जाएगा। जब काफ़ी देर तक इशाल ने हीर को यूं ही गुमसुम देखा तो वो हौसला देते हुए बोली, जिस पर वो हाँ में सर हिला गई और उसका शिद्दत से दिल चाहा कि वो इशाल के कहे अल्फाज पर यकीन कर ले, लेकिन उसे पता था ये मुश्किल है, क्योंकि उसने जो किया है हसाम उसे सिर्फ धोखा ही समझेगा। चलो ही जल्दी करो, हमें निकलना है। मुझे लुइस की कॉल आई है, वो कह रहा है कि हसाम बेहोश हो चुका है, अब हमें निकलना होगा। जिस पर हीर ने लंबा सांस खींचा और कपड़े लेकर वॉशरूम में चली गई। ठीक तीस मिनट के बाद वो दोनों बगैर कोई सबूत पीछे छोड़े डार्क सुरंग में से गुजर रही थीं। ये हम लोग किस रास्ते पर हैं? मेरा मतलब है ये कैसा रास्ता है? जब से वो लोग कैंप से निकले थे, हीर ने पहली बार अपनी ज़ुबान खोली थी। ये रास्ता सिर्फ मैं और हसाक जानते हैं। हो सकता है हसाम भी जानता हो, लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है।
जब हम लोग इस रास्ते के आखिर में पहुँचेंगे तो सामने साफ खुला एरिया है जहाँ एक गाड़ी हमारा इंतज़ार कर रही है। ईशाल के बताने के बाद उन्होंने बाकी का रास्ता खामोशी से तय किया। जैसे इन लोगों पर चांद की रोशनी पड़ी तो हीर ने सुकून का सांस भरा। सीरियसली ईशाल, तुम्हारी पिंक ऑडी, तुम्हें नहीं लगता अगर तुम ब्लैक कार मंगवाती तो ज़्यादा फ़ायदा होता? ये रंग सबकी तवज्जो खींचेगा। तुम शायद ये भूल गई थी हम लोग भाग रहे हैं। वो पिंक ऑडी के करीब जाकर चिढ़ते हुए बोली, जिस पर ईशाल ढीठों की तरह मुस्कुरा के कंधे उचका गई, जबकि वो दांत पीस कर रह गई। जब वो दोनों न्यूयॉर्क में दाखिल हुई तो सुबह के सात बज रहे थे। ईशाल ने हॉस्पिटल के करीब जाकर गाड़ी रोकी तो उसकी नज़र हीर पर गई जो मासूमियत से सोई हुई थी। मैं खुशकिस्मत हूँ, तुम मेरी दोस्त हो हीर। तुमने मेरी मदद के लिए बगैर एक पल भी सोचे खुद को और अपने हसाम के साथ रिश्ते को मुश्किल में डाल दिया है। तुम मुझे बहुत अजीज़ हो गई हो। मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं खोना चाहती। वो उसके चेहरे को देखते हुए दिल में बोली और फिर उसने उसे कंधों से पकड़कर हिलाया। क्या हम पहुंच गए हैं? जैसे ही उसकी आंख खुली उससे पहला सवाल यही पूछा। हम्म, पहुंच गए हैं। अंदर अपने पापा को स्ट्रेचर पर लेटे देखने के हाल से ही उसका दिल खौफ से पूरी तरह धड़कने लगा। तो फिर यहाँ क्यों बैठी हो? चलो अंदर चलें। दरवाज़ा खोलते हुए बोली, मुझे डर लग रहा है हीर। वो जो तब से मजबूत बनी हुई थी वापस से उसकी आंखें भीगने लगी। रिलैक्स ईशाल, अंकल ठीक हो जाएंगे। तुम जब उनके पास होगी उनकी जीने की चाह दुगनी हो जाएगी। अब ये आंसू बहाना बंद करो और सेकंड से पहले गाड़ी से निकलो। आखिर में वो उसे डांटते हुए बोली तो अपने दिल पर हाथ रखकर अपनी धड़कनों को काबू करके फ़ौरन गाड़ी से बाहर निकल आई। रोड क्रॉस करने के बाद जब वो दोनों हॉस्पिटल की बिल्डिंग के पास पहुंची तो ईशाल आगे आगे चलते हुए दरवाज़ा क्रॉस कर गई। जब हीर के गुजरने की बारी आई तो वहाँ मौजूद गार्ड ने उसे अंदर जाने से रोक दिया, जो ब्लैक कलर का यूनिफॉर्म पहने आंखों पर ग्लासेस लगाए हुए था। एक्सक्यूज़ मी, मैं अपनी फ्रेंड के साथ हूँ, मुझे उनके पास जाना है।
सॉरी मिस, यहाँ से वो ही गुजर सकते हैं जिनके नाम लिस्ट में मौजूद हों। आपका नहीं है, इसलिए आप नहीं जा सकती।
वो खाली नज़रों से उसकी तरफ देखता हुआ बोला, मेरे ख्याल में आपकी लिस्ट में कोई मसला है, मुझे अंदर जाना है। हीर ने कहकर उसके पास से गुजरना चाहा मगर वो उसका रास्ता रोक गया।
मिस, मैं आपको आखिरी बार वार्न कर रहा हूँ, अपने कदम पीछे लें या फिर मैं खुद आपकी इसमें मदद करूँगा।
वो सर्द लहजे में बोला। इससे पहले हीर एहतजाज में कुछ कह पाती, एक और गार्ड आया और अपने साथी के कान में सरगोशी नुमा कुछ कहने लगा, जिसकी वजह से उस गार्ड के चेहरे पर साया सा गुजरा, मगर वो जल्दी खुद के चेहरे को कंपोज करके हाँ में सर हिला गया। हीर तजस्सुस से उन दोनों को देखने लगी कि आखिर उन दोनों में ऐसी भी क्या बात हो रही है।
आपको हमारे साथ आना होगा Miss Pollard. You are a trespasser and needed to be kept under our watch until boss comes.
उसके अल्फाज पर हीर ने खौफ से उसकी जानिब देखा कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। उन दोनों को आखिर तकलीफ़ क्या है? ईशाल जो रिसेप्शनिस्ट से बात करने में मसरूफ़ थी, जैसे ही उसकी नज़र फ्रंट डोर पर पड़ी तो वो उसे छोड़कर उन लोगों की जानिब बढ़ गई। यहाँ क्या हो रहा है? उसने पास आकर सख्त लहजे में पूछा।
सॉरी मिस रॉयल्स, लेकिन मिस पोलार्ड अंदर नहीं जा सकती। सिर्फ फैमिली मेंबर्स को ही अंदर दाखिल होने की इजाज़त है।
गार्ड ने एहतराम से सर झुकाते हुए कहा। मैंने कहा ये गर्ल मेरे साथ है। किस बेवकूफ़ ने ऐसे फजूल कवानीन बनाए हैं? वो गुस्से से पूछने लगी।
मुझे माफ़ कर दें मैम, लेकिन ये ऊपर से ऑर्डर्स हैं। अगर आपको प्रॉब्लम है आप बॉस से बात कर सकती हैं।
है, मुझे किसी से बात नहीं करनी, मैं जा रही हूँ। ये जाहिलाना हरकत है। वो बोलकर हीर का बाजू जाने की नीयत से पकड़ गई। प्लीज़ मेरी वजह से ये मौका जाने मत दो। तुम जाओ अंकल से मिलो, मैं यहाँ ही इन लोगों के साथ ही हूँ, तुम फिक्र मत करो। वो उसे रोकते हुए जल्दी से बोली। पक्का तुम इन लोगों की मौजूदगी बर्दाश्त कर लोगी? नहीं तो मैं यहाँ अपने किसी कज़न या अंकल के आने का इंतज़ार कर सकती हूँ ताकि वो आए और ये मसला हल करे। नहीं प्लीज़ तुम जाओ, वैसे भी तुमने अपने बाबा को देखने का पहले ही बहुत इंतज़ार किया है। हीर ने यकीन दिलाते हुए कहा तो वो कुछ देर तज़ब्ज़ुब का शिकार होने के बाद हाँ में सर हिला गई। अगर इसको किसी किस्म की तकलीफ़ पहुंचाई या इसे गलत नज़रों से देखा या फिर इससे ऊंची आवाज़ में बात की तो तुम लोगों को अपने हाथों से कत्ल करके फिर तुम्हारे छोटे छोटे टुकड़े करके कुत्तों को खिला दूंगी। उसने सुलगते लहजे में वार्न किया और वहाँ से चली गई, जबकि उसके अल्फाज पर उन दोनों गार्ड्स का वजूद खौफ से कपकपाया।
ये सही है, एक कॉल करके हुक्म देकर जान निकालता है जबकि दूसरा फेस टू फेस। लगता है लोगों की खौफ से ही जान निकाल देना इन रॉयल्स की फितरत है। इतने साल इन लोगों के साथ काम करते गुजर गए हैं, लेकिन इनके रोब दबदबे की आदत अभी भी नहीं पड़ी। जब भी मिलते हैं ऐसा लगता है जैसे पहली बार है। सारे का सारा खून बर्फ़ की तरह ठंडा कर देते हैं।
उनमें से एक गार्ड खुद से बड़बड़ा कर हीर की जानिब गया।
प्लीज़ मिस पोलार्ड मेरे साथ चलें।
उससे करीब आकर अदब से कहा तो वो हाँ में सर हिलाकर उसके पीछे चल पड़ी।
What the hell?
जब उसकी आंख खुली तो सर में उठते दर्द की वजह से वो अपनी कनपट्टियों की मसाज करते हुए रहा। पहले तो उसे कुछ समझ नहीं आया कि आखिर हुआ क्या है, लेकिन जैसे ही उसके ज़हन में हीर के साथ हुई गुफ्तगू और सोडा वाली ड्रिंक पीना याद आया तो उसके माथे पर सिलवटें पड़ने लगी, जबकि वो अपने लब सख्ती से भींच गया।
तुम उठ गए हो फाइनली।
मजाक की आवाज़ उसके कानों से टकराई तो वो नज़र उठाकर उसकी जानिब देखने लगा।
तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
वो उसे घूरते हुए पूछने लगा।
भलाई का तो कोई ज़माना ही नहीं। तुम्हें ऑफिस से उठाकर यहाँ लाया हूँ और तब से तुम्हारे होश में आने का वेट कर रहा हूँ, लेकिन तुम आ ही नहीं रहे थे। शायद उसकी वजह ड्रग्स हैं जो तुम्हें और बाकी गार्ड्स को दिए गए हैं। ड्रग्स?
मजाक की वजाहत देने पर वो ज़ेर लब बड़बड़ाया।
हाँ ड्रग्स। हमने जितना सोचा था उससे कई गुना ज़्यादा हमारी कज़न और तुम्हारी फियांसे स्मार्ट है। हम सबको बेवकूफ़ बनाकर वो लोग यहाँ से भागने में कामयाब हो गई हैं। क्या वो दोनों महफूज हैं? रास्ते में उन्हें किसी मुसीबत का सामना तो नहीं करना पड़ा?
वो अपनी शर्ट के बटन खोलते हुए पूछने लगा।
नहीं, कोई परेशानी नहीं हुई। वो दोनों न्यूयॉर्क में हैं और इस वक्त हमारे हॉस्पिटल में मौजूद हैं।
वो अपने बेड से नीचे उतरते हुए पूछने लगा।
ओके, अब आगे क्या करना है?
वो शर्ट उतार कर अलमारी से नई शर्ट निकालते हुए सुकून से पूछने लगा। हज़क को हसाम में इतना ठहराव कुछ अजीब लगा, मगर वो सर झटक कर मज़ीद बताने लगा।
जैसा कि ईशाल फैमिली मेंबर है, उसे ऐसे कवानीन तोड़ने पर कोई खास सज़ा नहीं मिलेगी। उसे वो सब लोग बाप की मोहब्बत में ये सब करना समझकर नज़रअंदाज कर देंगे। लेकिन हीर अजनबी है। जब पापा और बॉस को पता चलेगा कि हीर भी इसमें शामिल है, उसे सज़ा मिलने से कोई नहीं बचा सकता। मैंने हॉस्पिटल में गार्ड्स को कॉल करके पूछा है दोनों लड़कियां कैसी हैं। उन्होंने कहा है कि शाल अपने पापा के पास है, जबकि हीर को सर के हुक्म पर नज़रबंद कर दिया गया है। मैंने पूछा किस सर के, मगर उन्होंने माफ़ी मांग ली कि वो नहीं बता सकते। लेकिन तुम्हें क्या लगता है, कहीं वो पापा के हाथों में पहले ही तो नहीं आ गई?
वो बताने के बाद आखिर में उल्टा उससे सवाल पूछने लगा, जो टॉवल लेकर वॉशरूम की जानिब जा रहा था।
नहीं, उन्हें हुक्म देने वाला कोई और नहीं बल्कि हसाम वजदान था।
वो इंतहाई पुरसुकून लहजे में कहकर वॉशरूम का दरवाज़ा बंद कर गया, जबकि हज़क हैरत से दरवाजे को घूरने लगा।
पाँच मिनट में शावर लेकर बाहर निकलो। न्यूयॉर्क की सिचुएशन अब हमारे कंट्रोल में है, इसलिए पापा की तरफ से ऑर्डर आया है। हम दोनों ने प्राइवेट जेट में वहाँ पहुँचना है, जबकि बाकी सब दूसरे कैंप में ट्रांसफ़र हो रहे हैं।
वो होश में आकर हुक्मिया लहजे में कहकर कमरे से निकल गया। पापा, आपको उठना ही होगा प्लीज़। मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है, आपको बहुत कुछ बताना है, प्लीज़ उठ जाए ना। ईशाल ने अपने पापा का सर पड़ा हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा, मगर जब उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो मशीनों में जकड़ा उनका वजूद देखकर उसकी आंखें तेज़ी से बरसने लगी। मुझे आपकी आवाज़ सुननी है बाबा, मैं तरस रही हूँ आपके मुंह से दो अल्फाज सुनने के लिए। प्लीज़ बाबा, अपनी आंखें खोलें, मुझे आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप मुझे ऐसे अकेला नहीं छोड़कर जा सकते। आपके बगैर मुझे शॉपिंग पर लेकर कौन जाएगा? मैं जब रोऊंगी तो मेरे आंसू कौन पोंछेगा? वो रोते हुए उनके हाथ पर मुसलसल अपने लब रखते हुए बोलने लगी, बाबा आपको फिर से हमारे दरमियान लौटना होगा, आपको ठीक होना होगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में माँ को बचपन में ही खो दिया था, अब आपको खोने की ताकत नहीं है। प्लीज़ बाबा वापस आ जाओ। वो ज़ारो कतार रोते हुए बोली।
वो ठीक हो जाएंगे ईशाल, हमारे बाबा बहुत स्ट्रांग हैं।
शारिब की आवाज़ उसके कानों से टकराई तो वो स्टूल से उठकर जल्दी से भागकर उसके गले लगकर बच्चों की तरह रोने लगी, जबकि वो भी अपने आंसू पीते हुए उसके बालों को सहलाने लगा।
चुप कर जाओ गुड़िया।
काफ़ी देर शारिब के गले लगे रहने के बाद जब वो रिलैक्स हो गई तो उससे अलग होकर वापस जाकर स्टूल पर बैठ गई।
ईशाल, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। तुम सुबह से यहाँ हो, जाओ घर जाकर थोड़ी देर रेस्ट कर लो, मैं यहीं हूँ।
वो उसके करीब आकर उसके कंधे पर हाथ रखता हुआ बोला, मुझे तुम पर यकीन नहीं। वो खाली नज़रों से उसकी जानिब देखते हुए बोली।
व्हाट? तुम्हारा दिमाग ठीक है?
वो उससे दो कदम दूर होकर बेयकीनी से पूछने लगा, क्योंकि उसे ऐसे लगा जैसे ईशाल ने उसके मुंह पर तमाचा दे मारा हो। इतना हैरान होने की ज़रूरत नहीं ब्रदर, वो तुम ही हो जिसने मेरे एतमाद को धोखा दिया है, इसलिए भुगतो अब। वो आग बगोला होते हुए बोली।
क्या मतलब? मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे तुम्हारा एतमाद टूटे।
Don't play dumb brother, it's sure as hell don't suit you. वो दांत पीसते हुए बोली।
अगर मेरी बहन की हिफाजत करना उसका यकीन तोड़ना है तो ठीक है, मैं इसे बाखुशी कबूल करता हूँ।
शारिब ने उसकी बात के हवाले को समझते हुए सर्द लहजे में कहा, जिस पर इशाल ने खुश सा कहकहा लगाया।
तुम जानते हो ना पापा मेरे लिए क्या है, उसके बावजूद तुमने ये किया। मैं सोच रही थी तुम हाजिक और हसाम से कहोगे कि वो मुझे यहाँ छोड़ दें, लेकिन तुम उल्टा मुझे वहाँ कैद रखने में राज़ी थे।
वो उसकी जानिब देखते हुए बोलने लगी।
तुमने वादा किया था जब मुझे ज़रूरत होगी तुम वहाँ मौजूद होगे। ये हमारे घर का कानून है कि हमें एक दूसरे की मदद के लिए हर पल मौजूद रहना होगा, लेकिन तुमने ये कानून तोड़ा है। मुझे मेरे भाई की ज़रूरत थी लेकिन वो नहीं था। आज अगर मैं वहाँ से नहीं भागती तो बेचारों की तरह अपने कमरे में बैठी बस रोती रहती।
आखिर में उसकी आवाज़ सर्द से तकलीफ़ में बदल गई। शारिब ने उन दोनों के दरमियान का फासला तय किया और अपनी पुरतपिश ब्लूइश आंखों से उसे ग्रीन आंखों में देखने लगा।
ये जगह अंडर अटैक थी। हमें यहाँ से ख़तरा टालने में दो घंटे लगे हैं। पापा पहले ही हॉस्पिटल के बेड पर लेटे हैं। मुझ में अब इतना भी हौसला नहीं तुम्हें भी इस पर पड़ा हुआ देखूं, इसलिए मैंने जो किया वो महज़ तुम्हारी हिफाजत के लिए किया। अगर आइंदा भी ऐसी सिचुएशन होगी तो मैं यही करूँगा। तुमने जो सोचना है जो करना है करो, मुझे ज़रा बराबर फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे लिए मेरी फैमिली की प्रोटेक्शन ज़रूरी है और वो मैं हर सूरत करूँगा।
वो एक एक लफ्ज़ चबाकर बोला और फिर दरवाजे की जानिब बढ़ गया।
एक और बात, जब बॉस या अंकल वजदान तुमसे ये भागने वाली स्टोरी पूछें तो बराए मेहरबानी उस बेचारी हीर को उस सबसे दूर रखना, उसका नाम हरगिज़ अंदर मत लेना।
वो दो टोक लहजे में कहकर वहाँ से चला गया, जबकि वो वहीं स्टूल पर बैठती चली गई। क्या मतलब हीर को दूर रखो? ओ गॉड, कहीं मैंने उसे किसी खतरे में तो नहीं डाल दिया? वो अपना चेहरा हाथों में छुपाकर दिल ही दिल में बोली।